हेलो एस्पिरेंट्स, आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे partition of Bengal के बारे में। तो पहला क्वेश्चन ये उठता है कि ये पार्टीशन हुआ कब था? 16 अक्टूबर 1905 में हुआ था। जिस टाइम पे पार्टीशन हुआ था उस टाइम पे वाइसरॉय ऑफ इंडिया कौन थे? तो वो थे लॉर्ड कर्जन। अब पार्टीशन कैसे हुआ था? By reducing the old province of Bengal. अब जो पूरी की पूरी बंगाल प्रोविंस थी उसमें बांग्लादेश, वेस्टर्न बंगाल, ये सारे एरियाज आते थे। तो हुआ क्या कि पूरी की पूरी बंगाल प्रोविंस को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया। एक पार्ट को नाम दे दिया ईस्टर्न बंगाल और दूसरे को नाम दे दिया वेस्टर्न बंगाल। अब वेस्टर्न बंगाल तो आज की डेट में हमारी एक स्टेट है, आप सभी को पता होगा, लेकिन जो ईस्टर्न पार्ट है वो अलग से एक कंट्री है जिसका नाम है बांग्लादेश। अब जिस टाइम पे ये पार्टीशन हुआ उस टाइम पे लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ बंगाल कौन थे? तो वो थे सर एंड्रयूज फ्रेजर। ऑब्जेक्टिव, अब ये पार्टीशन क्यों किया गया, क्या ऑब्जेक्टिव था? अब देखिए, अगर आप इसके बारे में पढ़ना चाहते हैं तो पूरी वीडियो अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहां जाकर पढ़ सकते हैं।